मेन पूरी अगर बात करें मेन पूरी अभी बस अभी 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 इन्होंने अपना नामंकन भी भरा है कल की बात है कल या परसों की बात है और वो उसमें ये भी बताया है कि कितने का मोबाइल फोन यूज करती हैं ये भी कहा है कि उनके पास अपनी गाड़ी नहीं है लेकिन काफी सारी चीजों की शौकीन है, सारी चीजों उसमें डीटेल है लेकिन SP 54% से जादा जो की लग रहा है, ये बहुत जादा डिफिकल नहीं होगा BJP 32%, वोट तैनी है 7.18% जी हाँ, लेकिन डिमपल यादव के बारे में अशिव आप निकालें डिमपल यादव की सीट पर क्या हो रहा है, जादना बहुत दिलचस्प होगा उसका आकराम निकाल कर रखेंगे और वो बताएंगे डिमपल यादव की सीट पर क्या होगा लेकिन शम्बुनाजी, ये जो है अभी सीट, इसके बारे में हम बात करेंगे डिमपल यादव की सीट पर क्या स्थती है, उत्तर प्रदेश में लेकिन जो हमारा उपिनियन पोल दिखा रहा है, उसमें समाजवादी पार्टी को थोड़ा फाइदा होता हुआ दिख रहा है गटबधन के बचल से, क्या आपको लगता है कि वो जहां तक अभी है लिमिट आप क्या हो गया, अगर कंनोज से अखलेश जी खुद लड़ते हैं तो कंनोज सी सपा को जा सकती है, बगल में फिर इटावा है, इटावा में भी कुछ हो सकता है, इसे सपा का असर सेंटल यूपी में जो सपा का गड़ रहा है, वहां के एक नए कुछ ना कुछ फाइदा में चली जाए, तो ऐसा नहीं कि सपा कोई कमजोर लड़ रही हो, सपा का एक कांग्रेस से गठवंदन है, उसका लाब उसे मिल सकता है, कांग्रेस आज की तारीक में यूपी में कहीं जीती ने दिखाई पड़ रही हो, यहां तक कि अमेठी और रैवरिली सीटे भी कर रहा दा बिलेगा देखेंड है, यहां पर कमफुटबल दिखाई दे रही है, यहां पर पूरी तरह से इसमें कोई अंतर भी नहीं है, रंग में भी अंतर नहीं है, यहां पर वोट्षे दिखा सकते हैं, भाजपा का करीबन 40% मैक्सिमम जा रहा है, महन पूरी में 47.84% है और देखे ये करहल की जो सीट है विधान सभा यहां पर 59.96% है कि किशानी की जो सीट है वहां पर 53.47% और यहां देखे जस्वंत नगर पर बहुत बड़ा मार्जनेशिव बताए यहां पर बीजेपी यहां पर 22.5% के करीब है और बीएस पी जो वोट सिर्फ 5% पा रही है व बिलकुल कंफुटबली बढ़त बनाए हुए है यहां पर डिम्पल यादव